नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका AP Classes के इस नए वीडियो में। दोस्तों, उत्तर प्रदेश के लाखों अभ्यर्थियों को जिस चीज का बहुत बेसब्री से इंतजार था, जिस भर्ती का बहुत बेसब्री से इंतजार था, जी हां, मैं बात कर रहा हूं अड़सठ हजार पांच सौ सहायक अध्यापक भर्ती की। दोस्तों, उसका सारी विज्ञप्ति रजिस्ट्रेशन के लिए वेबसाइट खुल चुकी है और वो वेबसाइट है U P basic edu board dot G O V dot in पे। आप इस वेबसाइट का नीचे, अ, हमारे डिस्क्रिप्शन पे लिंक भी देख सकते हैं और इसमें और भी जितना भी अपडेट है हमने सारा लिंक के माध्यम से नीचे दे रखा है। तो दोस्तों चलिए आपको बताते हैं कि क्या है इस भर्ती में नया और क्या है कुछ खास। तो क्या है आप लोगों के लिए कुछ जानने योग्य जरूरी बातें, हम आपके लिए एक एक पॉइंट आपको बताएंगे बिल्कुल, ताकि आपको फॉर्म भरने में या बिल्कुल भी कोई कंफ्यूजन ना हो। और अगर आपको कोई डाउट या कंफ्यूजन होता है तो हमें आप सीधा इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिखकर मैसेज कर सकते हैं और आपकी हर समस्या का समाधान किया जाएगा। तो चलिए सबसे पहले क्या करना है कि U P basic edu board dot G O V dot in website आप लोग खोलेंगे तो इस टाइप का एक पेज खुल के आ जाएगा जिस पर सीधा सीधा लिखा है सहायक अध्यापक भर्ती 2018 परीक्षा नियामक अधिकारी उत्तर प्रदेश इलाहाबाद। इसमें चार स्टेप दिए हुए हैं। आपका स्टेप वन जिसमें आवेदन पत्र भरने हेतु महत्वपूर्ण दिशा निर्देश हैं। तो देखिए सबसे पहला आपका काम है, क्योंकि आप सबसे पहले सबसे पहला स्टेप करिए, क्योंकि दोस्तों जल्दबाजी मत करिए किसी भी काम में, इस फॉर्म को भरने में, क्योंकि एक बार गलती का खामियाजा कई लोग भुगत चुके हैं। तो अभी step two, step three, step four भूल जाइए अभी, क्योंकि आपके पास बहुत टाइम है। इसका जो, आ, रजिस्ट्रेशन का लास्ट डेट है पांच फरवरी दो हज़ार अठारह है, तो काफी टाइम है आपके पास। आज पच्चीस जनवरी हुआ है, पच्चीस जनवरी तो लगभग पच्चीस और लगभग दस से बारह दिन है, तो काफी टाइम होता है। तो चलिए जैसे ही आप स्टेप वन पे क्लिक करेंगे तो आपको इस टाइप का एक पेज खुलकर आ जाएगा जिसमें लिखा है कि सबसे पहला विज्ञप्ति, रजिस्ट्रेशन का प्रारूप, तकनीकी ऑपरेशनल दिशा निर्देश, मार्गदर्शी सिद्धांत, ऑनलाइन फीस जमा करने हेतु निर्देश और शासनादेश दिनांक सत्रह एक दो हज़ार अठारह। आपका जो, जो मैंने दो चीज दिखा देता हूं। सबसे पहले तो मैं विज्ञप्ति पे जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो इस टाइप की विज्ञप्ति क्लिक हो जाएगी, जो कि तेईस तारीख को आने थी, लेकिन वेबसाइट पर अपलोड नहीं हो पाई। इसके बारे में हमने आपको सूचना भी दी थी कि विज्ञप्ति जारी हो चुकी है, लेकिन ऑफिशियल वेबसाइट पर एक्चुअली नहीं अपलोड हुई थी, तो इसलिए हमने उसका वीडियो नहीं बनाया था। चलिए वही विज्ञप्ति हम आपको दिखा देते हैं। इसमें कुछ नहीं है, इस विज्ञप्ति में सिर्फ ये है कि आपका जो इंपॉर्टेंट डेट्स हैं वो आपको दे रखी हैं।
जैसे ऑनलाइन पंजीकरण आरंभ होने की तिथि 25 जनवरी 2018 जो कि आज है, जो कि स्टार्ट हो चुका है। ई चालान द्वारा आवेदन शुल्क जमा करने हेतु प्रारंभ तिथि 26 जनवरी 2018 मतलब कल से आप इसका ई चालान का अगर जो लोग आज फॉर्म भरते हैं, आज रजिस्ट्रेशन करते हैं, तो कल से वो ई चालान द्वारा फॉर्म भर सकते, मतलब ना फीस जमा कर सकते हैं। और वो दोस्तों एसबीआई के माध्यम से ही जमा होगा। ये चीज आप लोगों की खास नोट करने वाली है। ऑनलाइन पंजीकरण की अंतिम तिथि 5 फरवरी 2018 शाम के 6 बजे तक है। फिर निर्धारित माध्यम से शुल्क 7 तारीख, ऑनलाइन अंतिम तिथि 9 फरवरी 2018 के शाम 6 बजे तक आपको ऑनलाइन आवेदन पूर्ण करना है। मतलब कि फॉर्म भर के उसका फीस भी जमा करना है 9 तारीख तक आप लोगों को। चलिए, और इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि ये जो परीक्षा के लिए जो भी है वो ऑनलाइन माध्यम से ही फॉर्म आवेदन स्वीकार किए जाएंगे, अन्य कोई भी तरीका नहीं है जिसमें आप इसमें कर सकें। तो चलिए, जो मेन जो काम की चीज है वो मैं आपको दिखा देता हूं। सब बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। जब इसमें सेकंड पे आप क्लिक करेंगे रजिस्ट्रेशन का प्रारूप, तो ये है आपका, जब आप क्लिक करेंगे तो इस टाइप खुल गया। अगर ये है आपका रजिस्ट्रेशन का प्रारूप। दोस्तों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज मैं आप लोगों को बता रहा हूं और वो प्लीज ध्यान में रखिए कि रजिस्ट्रेशन करने में जल्दबाजी ना करें। और मेरा आप लोगों से अनुरोध ये है कि इस रजिस्ट्रेशन के प्रारूप को आप लोग एक एक प्रिंट आउट निकाल लीजिए और उसका फोटो कॉपी रख लीजिए। और रजिस्ट्रेशन भरने से पूर्व आप इस जो आपने जो प्रिंट आउट निकाला है उस पर एक बार पूरा फॉर्म भर लीजिए पेन से, जैसे ऑफलाइन में भरा जाता है, क्योंकि ऑनलाइन में त्रुटि हो, हो सकती है, बट आप ऑफलाइन में एक बार जब आप फॉर्म भर लेंगे तो उसके हिसाब से आपको ऑनलाइन भरने में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो चलिए हम आपको सब कुछ बता देता हूं कि इसमें क्या-क्या लिखा है। देखिए, सबसे ऊपर सबसे चीज लिखा है कि आवेदक ऑनलाइन आवेदन की ध्यानपूर्वक पढ़ें, क्योंकि सेव होने के उपरांत कोई भी प्रविष्टि नियत अवधि के अतिरिक्त किसी समय परिवर्तित नहीं होगी। तो चलिए आपको बता देता हूं क्या सबसे इंपॉर्टेंट बात कि आवेदन पत्र अभ्यर्थी या अभ्यर्थिनी द्वारा स्वयं सही सही भरा जाए। मतलब क्या उसमें भरा जाए, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ये है कि नाम, पिता का नाम तथा जन्म तिथि हाई स्कूल प्रमाण पत्र के अनुसार भरी होनी चाहिए। मतलब जैसा आपका हाई स्कूल का प्रमाण पत्र में जो आपका नाम है, जो आपके पिताजी का नाम है और जो जन्म तिथि आपकी लिखी है वही भरें आप, उसमें कोई भी हेरबदल ना करें। और आवेदन पत्र में दिए गए बॉक्सों में प्रविष्ट किया जाना अनिवार्य है। सभी बॉक्सों में प्रविष्टियां अंग्रेजी भाषा के कैपिटल लेटर में तथा संख्यात्मक प्रविष्टियां एक ही अंक पद्धति में अंकित की जानी है। मतलब आपको जो भी इसमें इनपुट देना है ऑनलाइन फॉर्म में सब कुछ अंग्रेजी भाषा में ही लिखेगा, कैपिटल लेटर में दोस्तों। तो इसीलिए मैं कह रहा हूं कि आप लोग इसका एक एक प्रिंट आउट निकाल लीजिए और एक फोटो कॉपी कर लीजिए, उसमें पहले सभी कैपिटल लेटर में आप एक बार भर लीजिए और आज का आपका टाइम है, कल तक का टाइम ले लीजिए, आप भर लीजिए, उसके बाद आराम से इत्मीनान से उस फॉर्म को भरिए और जो भी तकनीकी दिशा निर्देश होंगे वो हम अपने नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे। तो चलिए नेक्स्ट चीज लेते हैं, क्या है इसके बाद सबसे जो रजिस्ट्रेशन का प्रारूप है वो इस प्रकार है कि आवेदित जनपद का नाम, ठीक, उसके बाद अभ्यर्थी अभ्यर्थिनी का नाम, माता का नाम, पिता का नाम, गृह जनपद का नाम व पता, थाना तथा पिन कोड सहित, पत्र व्यवहार का पूर्ण पता, थाना तथा पिन कोड सहित, गृह जनपद का नाम और पत्र व्यवहार। मतलब कि अगर आपका गृह जनपद कुछ और है और आप कहीं इस समय और कहीं रह रहे हैं तो उसमें दो दो एड्रेस हो सकते हैं, गृह जनपद का नाम और पत्र व्यवहार। अगर आपका दोनों एक ही है, गृह जनपद का नाम और पता और पत्र व्यवहार का पता, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, वो दोनों आप उसमें कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। फिर टेलीफोन नंबर यदि हो एसटीडी कोड सहित या मोबाइल नंबर, आपको मोबाइल नंबर लिख देना है। विवाहित महिला अभ्यर्थिनी के पति का नाम, अगर कोई महिला अभ्यर्थी विवाहित है तो उसके पति का नाम, जन्मतिथि हाई स्कूल प्रमाण पत्र के अनुसार, लिंग क्या है, मतलब मेल है या फीमेल है, वर्ग कौन सा वर्ग है, जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, विकलांग है या नहीं, उसके उसके ऑप्शन ये है। प्रमाण पत्र के आधार पर विकलांगता का प्रतिशत भरें। आपको जो भी हमारे साथी जो भी विकलांग हैं उनको मतलब एक विकलांगता का प्रमाण पत्र होगा, उसमें वो प्रतिशत लिखा होगा, वो भरना है। विशेष आरक्षण अगर कोई है तो वो, विषय वर्ग क्या है आपका, कला है, साइंस है, क्या है, प्राप्त की गई प्रशिक्षण योग्यता क्या है उसमें। फिर सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज, प्राइम प्राथमिक स्तर की शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण होने वाले बोर्ड का नाम। मतलब ये जो एग्जाम है ये केवल प्राथमिक स्तर लेवल का है, तो जो प्राथमिक स्तर मतलब प्राइमरी टीटी जिसने पास की है, या तो प्राइमरी यूपी टेट पास हो या प्राइमरी सी टेट पास हो। तो जो लोगों को बहुत डाउट था कि सी टेट वाले भर सकते हैं नहीं भर सकते हैं, तो वो लोग इसमें अब क्लियर हो गया है कि वो लोग भर सकते हैं। चलिए आगे पढ़ते हैं। इसमें फिर आपकी अभ्यर्थियों की शैक्षिक योग्यता का विवरण, हाई स्कूल, ये परीक्षा के माध्यम है हाई स्कूल, इंटरमीडिएट, स्नातक प्राप्त की गई प्रशिक्षण योग्यता, प्राथमिक स्तर की प्रशिक्षण पात्रता परीक्षा का विवरण। अब जैसा कि आप लोगों को पता है कि मेरिट बननी है, इसमें 60% इसका आना है और उसका लेना है, तो उसके हिसाब से आपने बिल्कुल सही सही भरिए, क्योंकि दोस्तों यहाँ भी कुछ भी गड़बड़ी आपकी आपकी मेरिट में बहुत बड़ा अंतर ला सकती है। तो बोर्ड एवं विश्वविद्यालय का पूरा नाम, उत्तीर्ण होने का वर्ष, अनुक्रमांक, प्रमाण पत्र अनुक्रमांक, अंक पत्र क्रमांक, पूर्णांक और प्राप्तांक। अब इसमें देखिए नोट नीचे लिखा है, यदि आवेदक के पास अंक पत्र प्रमाण पत्र क्रमांक नहीं है तो आवेदक ऑनलाइन आवेदन पत्र में अंक पत्र प्रमाण पत्र क्रमांक के स्थान पर एनए भरें। मतलब कि जो लोग लास्ट एग्जाम मतलब एग्जाम दे चुके हैं और उनका रिजल्ट इंटरनेट पर घोषित हो चुका है, विद्यालय द्वारा घोषित हो चुका है, लेकिन उनको प्रमाण पत्र जिनको नहीं मिला है वो लोग उसमें एनए लिखेंगे।
अब नेक्स्ट है आधार कार्ड संख्या। जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था दोस्तों कि आधार कार्ड होना अनिवार्य है, वो इसमें है। अब फिर अपनी फोटो अपलोड करें, जो भी होगा अपनी नवीनतम फोटो अपलोड करें और उसके बाद घोषणा, फिर कोड यहाँ टिक करने के बाद कोड बॉक्स और सबमिट कर देना है। आप देखिए इसमें नीचे दिया है लिंक में फीमेल है, मेल है, वर्ग जनरल, एससी, एसटी, ओबीसी। विशेष आरक्षण कोड दिए हुए हैं कि handicapped, visually impaired, handicapped, impaired, handicapped, orthopaedic. अब देखिए विशेष आरक्षण, विशेष वर्ग भी यहाँ दे रखा है, विषय वर्ग साइंस या आर्ट। अब आती है कि इसमें कौन-कौन लोग फॉर्म भर सकते हैं। अब इसमें प्रशिक्षण योग्यता कौन-कौन, सबसे मेन इस विज्ञान इस प्रारूप का जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसपे बहुत सारे क्वेश्चन उठ सकते हैं, वो यहाँ पे आपकी सारी समस्या का समाधान यहाँ पर है। देखिए प्रशिक्षण योग्यता में कौन-कौन वैलिड है, इस चीज को जरा ध्यान से देखिए और ध्यान से समझिए। डीएलएड जिसको बीटीसी भी कहा गया है, एनसीटी मतलब जो पहले बीटीसी पहले जो बीटीसी होती थी उसको डीएलएड कहा जाता है, आप लोगों को पता ही होगा। एनसीटीई से मान्यता एवं प्रदेश शासन से संबद्धता प्राप्त संस्था से। अब शिक्षा मित्र साथियों के लिए कि दूरस्थ शिक्षा विधि से प्रशिक्षित व स्नातक शिक्षा मित्र का द्विवर्षीय बीटीसी उत्तीर्ण, ये जरूरी है। अब आता है डीएड, शिक्षा शास्त्र में दो वर्षीय डिप्लोमा एनसीटी से मान्यता प्राप्त संस्था से, ठीक है दोस्तों। उसके बाद डीएड विशेष शिक्षा, जिसमें कि आपको ऑप्शन है कि भारतीय पुनर्वास परिषद आरसीआई से मान्यता प्राप्त संस्था से ही केवल वैलिड माना जाएगा। विशिष्ट बीटीसी प्रशिक्षण एनसीटीई से मान्यता प्राप्त उत्तर प्रदेश में संचालित। दो वर्षीय बीटीसी उर्दू विशेष प्रशिक्षण उत्तर प्रदेश में संचालित। तो जो हमारे साथी उर्दू में प्रशिक्षण प्राप्त हैं, जो दो वर्षीय बीटीसी उर्दू में कर रखी है, वो लोग भी इसमें फॉर्म भर सकते हैं। फिर बीएलएड चार वर्षीय प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में स्नातक, जैसा कि जो मैंने पिछले अपने वीडियो में भी बताया था कि जो बी बीएलएड होता है वो इंटर के बाद होता है, तो वो लोग भी इसमें एप्लीकेबल है। तो ये है दोस्तों अभी तक का जो छोटा-छोटा और बिल्कुल ध्यान देने योग्य बातें मैंने आपको सभी बता दी हैं। अगले वीडियो में हम आपको बहुत जल्द बताएंगे कि क्या है तकनीकी निर्देश, कैसे फॉर्म भरना है, किन-किन बातों का आपका ध्यान रखना है। और जो सबसे इंपॉर्टेंट बात बस दोस्तों एक बार फिर से आप लोगों को रिपीट कर रहा हूं कि एक बार इस प्रारूप का आप लोग सेव करके इसको पीडीएफ फॉर्म में या जैसे भी आप सेव करके इसका प्रिंट आउट निकाल लीजिए और एक दो फोटोकॉपी करवा के रख लीजिए और पहले पेन से कैपिटल लेटर में फॉर्म भर के देख लीजिए, उसके बाद ही रजिस्ट्रेशन करिए दोस्तों। तो दोस्तों मिलते हैं बहुत जल्द आज ही नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए और नया अपडेट और नई तकनीकी दिशा निर्देश इस एग्जाम के बारे में और जो कुछ भी नई बात होगी वो हम आपको बताएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।